हेलो गाइस, आज हम एक ऐसे बुक की सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसके लेसन्स आपने डेली लाइफ में एग्जीक्यूट किए तो आपकी ग्रोथ एक साल के अंदर सैंतीस गुना इंप्रूव हो जाएगी। इस बुक की हेडलाइन ही है tiny changes remarkable results. Book देखने से पहले हम इस बुक के राइटर James Clear के कुछ ऐसे मोमेंट देखते हैं जहां से Atomic Habit इस बुक की शुरुआत हुई। हाई स्कूल के सेकेंड ईयर का आखिरी दिन था। जेम्स अपने कुछ दोस्तों के साथ बेसबॉल खेल रहे थे, पर उसी वक्त उनके एक दोस्त के हाथ से बेसबॉल बैट फिसल कर सीधा जेम्स के दोनों आंखों के बीच आकर लगती है। जेम्स को स्कूल के फर्स्ट एड रूम में ले जाया जाता है। वो बैट इतनी जोर से लगी हुई होती है कि उनकी नाक की हड्डी टेढ़ी और सर की हड्डियों को बहुत सारे क्रैक गए हुए होते हैं। बैट की टक्कर इतनी जोर से लगती है कि उनके ब्रेन को भी सूजन आने लगती है और पूरे कपड़े खून से भरे होते हैं। उनको तुरंत स्कूल के नज़दीक के हॉस्पिटल में ले जाया जाता है। जब नर्स उनकी याददाश्त चेक करने के लिए कुछ सवाल उनसे पूछती है तो उन्हें कुछ भी याद नहीं होता। इस हॉस्पिटल के लिमिटेशन ध्यान में लेकर डॉक्टर उनको तुरंत सिंसिनाटी के बड़े हॉस्पिटल में हिलाने के लिए कहते हैं। जेम्स को तुरंत सिंसिनाटी के हॉस्पिटल में पहुंचाया जाता है। डॉक्टर और नर्स उन्हें सीधा ट्रॉमा यूनिट में लेके जाते हैं। धीरे धीरे उनकी ब्रीदिंग रुकने और ब्रेन की सूजन बढ़ने लगती है। इसकी वजह से उन्हें पोस्ट ट्रॉमेटिक झटके आने लगते हैं। डॉक्टर उनको वेंटिलेटर लगाकर कोमा में रखने का फैसला करते हैं। डॉक्टर उनको इंजेक्शन देकर कोमा में डाल देते हैं। धीरे धीरे दिन ढलकर दूसरा दिन आता है। उनके ब्रीदिंग में इंप्रूवमेंट देखने के बाद डॉक्टर जेम्स को आर्टिफिशियल कोमा से बाहर निकालते हैं। इस एक्सीडेंट के बाद उनकी बॉडी उनके इतने भी कंट्रोल में नहीं होती कि वो ठीक से चल पाए। बहुत सारे महीने चले जाने के बाद जेम्स धीरे धीरे कवर होने लगते हैं, पर अभी भी उनको अपने बॉडी पर पूरा कंट्रोल नहीं होता। उन्हें हर एक काम पूरा ध्यान देकर करना पड़ता है। बेसबॉल खेलते वक्त हुआ ये एक्सीडेंट पूरे साल उन्हें ठीक तरह से चलने भी नहीं देता। इसके बावजूद जेम्स को ठीक होने के बाद सबसे पहली चीज़ करनी थी कि बेसबॉल के ग्राउंड में उतरना था। उनके पिताजी एक ज़माने में बेसबॉल के एक प्रोफेशनल खिलाड़ी हुए होते हैं। जेम्स को भी अपने पिताजी की तरह बेसबॉल में अपना प्रोफेशन बनाने का ड्रीम होता है, पर इस एक्सीडेंट के बाद उनको हर एक काम करने में बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। इसी तरह उनके बेसबॉल के परफॉर्मेंस में भी गिरावट आती है। इस वजह से उन्हें बेसबॉल की टीम से भी निकाला जाता है। जेम्स बताते हैं कि ये फेज उनकी लाइफ का सबसे भयानक फेज था। उनकी लाइफ पूरी तरीके से रुक गई थी और इस फेज से बाहर निकालने के लिए उन्होंने कुछ छोटी छोटी आदतें और ट्रिक्स यूज किए। उसके बाद उनके करियर में बहुत बड़ा बदलाव आया। ये बदलाव तुरंत नहीं, कई महीनों वर्षों लगे उनको अपने मुकाम तक पहुंचने के लिए। जेम्स कहते हैं कोई सक्सेस रातों रात नहीं मिलता, उसके लिए कई दिन रात एक करने पड़ते हैं। इसी Atomic Habit यानी छोटी छोटी आदतों को जेम्स ने इस बुक में बताया है। 300 पेजेस की ये बुक की समरी लेसन हम आपको चार पार्ट यानी चार वीडियो में बताएंगे। तो ऐसे ही वीडियो देखकर अपना नॉलेज बढ़ाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएं। इस बुक में जेम्स ने तीन बेसिक प्रिंसिपल बताए हैं। इन्हीं तीन बेसिक प्रिंसिपल को हम आज देखेंगे। सबसे पहला प्रिंसिपल है amazing power in small habit.
छोटी छोटी आदतों की चौंकाने वाली ताकत। जेम्स कहते हैं कि हम सबको अपने लाइफ में बहुत बड़ा कुछ करने की इच्छा होती है, पर इसमें केवल वन परसेंट लोग ही सफल हो पाते हैं। इसका बेसिक रीजन होता है कि हम अपने काम के प्रति कंसिस्टेंट नहीं रह पाते। कंसिस्टेंसी नहीं रही तो ग्रोथ भी रुक सी जाती है। हमारी कंसिस्टेंसी नहीं रह पाती क्योंकि हम अपना एम अचीव करने के लिए जो तरीका यूज करते हैं वही गलत होता है। जेम्स कहते हैं अगर आप हर रोज अपना एम सेट करते हैं पर वो पूरा नहीं कर पाते तो इसमें गलती आपकी नहीं है, आपका तरीका गलत है। हम ऐसा सोचते हैं कि हमारा बड़ा एम पूरा करने के लिए हमें पहले दिन से दिन रात मेहनत करनी पड़ेगी, इसलिए हम पहले दिन से दिन भर काम करना चालू करते हैं। सही तरीका ये है कि आपको शुरुआत हमेशा छोटे-छोटे टास्क से करनी है। पहले दिन केवल आधा घंटा काम करें, दूसरे दिन 35 मिनट, तीसरे दिन 40 मिनट, ऐसे 5-5 मिनट बढ़ाओ और अपने आप को 25 मिनट के बाद 5 मिनट का ब्रेक दो। इसकी वजह से आपको अपना काम सिंपल लगने लगेगा। हर रोज़ थोड़ा-थोड़ा करो पर कंसिस्टेंट रहो। हर रोज़ अपने आप में वन परसेंट इंप्रूवमेंट लाने से आप एक साल यानी तीन सौ पैंसठ दिन में सैंतीस गुना आगे बढ़े होंगे। हर रोज़ वन परसेंट की इंप्रूवमेंट करने की वजह से बहुत बड़ा रिजल्ट निकल के आएगा। शुरुआत के कुछ दिन ग्राफ अपने जगह ही होगा, पर जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा वैसे वैसे ग्राफ ऊपर जाते जाएगा और एक समय बाद ग्राफ एकदम से कर्व हो जाएगा। वैसे ही हर रोज़ वन परसेंट डिक्लाइन से आप एक साल बाद वापस जीरो पे आ जाओगे। इसलिए वन परसेंट डिक्लाइन की तरफ न बढ़ते हुए हर रोज़ वन परसेंट इंप्रूवमेंट करना शुरू करो। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत कंसिस्टेंट होते हैं, अपने आप को इम्प्रूव भी करते रहते हैं, पर उनको सक्सेस नहीं मिल रही होती। उनके लिए जेम्स एक एग्जाम्पल देते हैं कि आप ऐसा सोचो कि आपके सामने एक टेबल पर आइस क्यूब यानी बर्फ का टुकड़ा रखा है और आप जिस रूम में बैठे हो वो रूम बहुत ज़्यादा ठंडी है, उसका टेम्परेचर 25 डिग्री फ़ारेनहाइट इतना है और ये टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ रहा है यानी गर्म हो रहा है। 26 degree, 27 degree, 28 degree, ice cube अभी भी वैसा का वैसा ही है। 29 डिग्री, 30 डिग्री, 31 डिग्री, अभी भी आइस क्यूब को कुछ नहीं हुआ। और एक टाइम आता है कि टेम्परेचर 32 डिग्री फ़ारेनहाइट पर पहुंच जाता है और अब आइस क्यूब पिघलने लगता है। इस एग्जाम्पल से हमें पता चलता है कि इतनी देर वैसे का वैसा रहने वाला आइस क्यूब को एक समय बाद पिघलना ही पड़ता है। वैसे ही जैसे पत्थर पर निन्यानवे हथौड़े मारने के बाद भी पत्थर को कुछ नहीं होता, पर सौवें हथौड़े पर पत्थर के दो टुकड़े हो जाते हैं। इसका मतलब ऐसा नहीं कि उन निन्यानवे हथौड़ों की कोई कीमत नहीं। हमको रिजल्ट का ग्राफ कुछ ऐसा दिखता है जो एकदम से सीधा ऊपर जा रहा है, पर असल में रिजल्ट कुछ ऐसा आता है। इस पहले बेसिक प्रिंसिपल में हमें ये तीन चीज़ें समझ में आती हैं: daily one percent improvement, consistency, patience. दूसरा बेसिक प्रिंसिपल है how your habit shape your personality and how your personality shape your habits.
आपकी आदतें आपके पर्सनैलिटी को शेप कैसे देती है? अगर आपको हर एक काम को टालने की आदत है तो आपकी पर्सनैलिटी भी आलसी हो जाएगी। और ऐसा बार बार होने की वजह से आप कोई भी काम करने बैठोगे तो आपका माइंड भी बार बार आपके लेजीनेस को जगाता रहेगा। आपको बताता रहेगा कि आप ये काम नहीं कर सकते, आप लेजी हो। आप अपनी आदतें तब तक नहीं छोड़ सकते जब तक आप अपनी पर्सनैलिटी बदल नहीं देते। ऐसा इमेजिन करो कि दो आदमी है, दोनों को सिगरेट पीने की लत है और ये लत दोनों को भी छोड़नी है। उसी वक्त एक तीसरा आदमी आता है और उन्हें सिगरेट देने लगता है। उसमें से पहला आदमी बोलता है, सॉरी, मैं सिगरेट छोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। उसका ये जवाब सही भी है, पर इस जवाब से हमें ऐसा पता चलता है कि वो आदमी खुद को अभी भी स्मोकिंग करने वाला समझता है। फिर वो तीसरा आदमी दूसरे आदमी को जब सिगरेट देने लगता है, तब वो आदमी बोलता है कि सॉरी, मैं स्मोकिंग नहीं करता। इससे हमें पता चलता है जब तक आप अपने पर्सनैलिटी को चेंज नहीं करते तब तक आप अपने आदतों को बदलने के लिए स्ट्रगल करते रहोगे। जब आप अपनी पर्सनैलिटी से हटके कोई काम करने लगोगे तब आप वो तीन चार दिन करोगे भी, पर कुछ समय बाद आप उसे फिर से बंद कर दोगे, जब तक कि वो काम आपके पर्सनैलिटी का हिस्सा नहीं बन जाता। जब हम अपने आप को कोई चीज़ बार बार बताते हैं तो वो चीज़ अपने दिमाग में फिक्स बैठ जाती है, फिर उसे करना और आसान बन जाता है। सोसाइटी में आपकी जो पर्सनैलिटी बन चुकी है वो पर्सनैलिटी मतलब आप अपने खुद को मान लेते हो, आप दिमाग को बता देते हो कि मैं ऐसा हूँ। इसकी वजह से हम अपनी आदतों में जब भी कोई बदलाव करने की सोचते हैं तो वो कर पाना बड़ा कठिन हो जाता है। तीसरा बेसिक प्रिंसिपल है four steps to good habits. Habit एक ऐसा वर्क, ऐसा टास्क होता है जिसके लिए आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता, मतलब कि वो टास्क करने के लिए आपकी ज़्यादा एनर्जी खर्च नहीं होती, क्योंकि वो काम आपकी आदत बन चुकी होती है। इस बुक के राइटर बताते हैं कि कौन सी भी आदत लगाने के चार स्टेप्स होते हैं। सभी आदतें इन्हीं चार स्टेप्स से गुजरती है। पहली हिंट, दूसरी स्ट्रॉन्ग डिजायर, तीसरा रिस्पॉन्स, चौथा रिजल्ट। हैबिट की प्रोसेस कुछ इस तरीके से होती है। पहली स्टेप होती है क्वेश्चन की, जिसमें हिंट और स्ट्रॉन्ग डिजायर हमारे दिमाग में तैयार होता है। दूसरी स्टेप होती है आंसर स्टेप, जिसमें रिस्पॉन्स और रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। एक एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। आप एक अंधेरे कमरे में जाते ही आप लाइट चालू करते हैं। इसमें हिंट है कि आप एक अंधेरे कमरे में एंटर करते हो। उस कमरे में आपको कुछ दिख नहीं रहा, आप देखना चाहते हो, ये आपका डिजायर होता है। आप लाइट का बटन ऑन करते हैं, ये आपका रिस्पॉन्स, और लाइट ऑन होकर आपको रूम में सब दिखाई देता है, ये रिजल्ट। हमने बहुत बेसिक एग्जांपल से हैबिट का एक प्रोसेस देखा। पहला रूल हिंट। हिंट क्या होती है? मतलब घर में आर्थिक तंगी है इसलिए फाइनेंशियली स्ट्रांग बनना है, ये एक हिंट है। आपको आईएएस, आईपीएस ऑफिसर बनना है, उसके लिए यूपीएससी क्लियर करना है, ये एक हिंट हुई। पहली बात, हिंट को क्लियरली विजिबल करो। दूसरा रूल, स्ट्रॉन्ग डिजायर।
आपको जो हैबिट लगानी है उसके लिए आपके मन में सच में स्ट्रॉन्ग डिजायर है क्या, ये देखो। तीसरा रूल रिस्पॉन्स। आपको शुरुआत में कुछ ऐसी हैबिट लगानी है जो करने में आसान है। चौथा रूल रिजल्ट। ये सब होने के बाद जो रिजल्ट आ रहा है वो मिलने के बाद आप सच में खुश हो पाएंगे क्या, ये देखो। ये सब रूल आपको कौन से भी काम की आदतें डालने में हेल्प करेंगे, पर इसका एग्जीक्यूशन आपके हाथ में होगा। ये चारों रूल आगे हम और डिटेल में देखेंगे। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएं। So take care and bye bye.